हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. फटाफट से आप डिस्कशन कर लेते हैं क्योंकि बैक टू बैक बहुत सारी मूवीज़ आज शेड्यूल्ड हैं। अ, देखो, Akelli मूवी देख के आया हूँ मैं, और मुझे ना ये Akelli मूवी देखने से पहले, एंटर करने से पहले ख्याल आ रहा था, और वो ख्याल क्या था, और Akelli के बारे में आपको एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ कि, अ, उसको अगर आप सुन लोगे और उसके बाद मूवी देख लोगे तो आपको शायद ये और इंटरेस्टिंग लगने लग जाएगी, उस फैक्टर को अगर अकाउंट करोगे तो। देखो, Akelli मूवी मुझे ऐसा लगा कि जैसे एक इंडियन टीम की तरह है, और इंडियन टीम में जैसे सचिन तेंदुलकर हुआ करता था ना एक टाइम के अंदर, कहीं भी गए कभी भी गए ग्राउंड के अंदर तो एक्सपेक्टेशन ये होती थी कि सौ मार के ही निकलेगा। तो अभी रिसेंटली जिस तरीके की मूवीज़ आ रही हैं और ऐसा लग रहा है कि यार हर एक मूवी हिट हो जाएगी, आ, तो Indian cinema is back, Hindi cinema is back, वैसी वाली फीलिंग आ रही थी। तो Akelli भी क्या वैसी ही मूवी है कि भाई एक और चल गई <laughs> गदर चल गई, ओ my God to चल गई, और जो रिस्पॉन्स है अभी तक Dream Girl 2 का वो भी मतलब ठीक आ रहा है, अबव एवरेज आ रहा है। तो Akelli भी क्या चल जाएगी, क्योंकि ये फेमिनिज्म के ऊपर है और टेरर अटैक के ऊपर भी है, कहीं ना कहीं ये सर्वाइवल भी है, काफ़ी सारे थीम्स इसके अंदर मिक्स हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर भी कहीं ना कहीं है। तो Akelli की कहानी शुरू होती है ज्योति से, ठीक है, पंजाब में आई है, किसी वजह से इसकी नौकरी चली जाती है और इसके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, डेट भी है, आ, उसको चुकाने के चक्कर में किसी तरीके से लड़ते झगड़ते पैसे अरेंज करके एक एजेंट के थ्रू इराक पहुंच जाती है जॉब लेने के लिए। तो यहाँ जो टेंशन आपको फील होनी चाहिए कि एक औरत ऐसे टेंशन भरे एरिया के अंदर पहुँच गई है जहाँ पर आ, पता ही है क्या चल रहा है समाज के अंदर, तो वहाँ पर जाके नौकरी करना अपनी फैमिली के लिए, वो जो पार्ट है वो एक तो थोड़ा स्लो बिल्डअप होता है लेकिन अच्छा बिल्डअप होता है। अचानक से एक आईसिस अटैक हो जाता है इसकी फैक्ट्री के अंदर जहाँ इसको नौकरी मिलती है, गारमेंट की फैक्ट्री होती है, और उसके बाद एक सर्वाइवल कहानी शुरू हो जाती है। कुछ मुस्लिम्स को मार दिया जाता है और बाकियों को कैप्चर कर दिया जाता है, इंक्लूडिंग हर। अब ये किस तरीके से निकलती है that becomes the part and parcel of the movie which you will go and see in the theatres, ठीक है, if you want, otherwise you can wait for O T T also. अब मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, uh, देखो कुछ सीन्स बहुत ज़्यादा इंटेंस हैं और आपकी जो क्यूरियोसिटी है और जो टेंशन है यहाँ तक लेके आ जाते हैं, बिल्कुल ऊपर तक चले जाते हैं। जैसे एक लड़की बॉम्ब के साथ रैप कर दी जाती है, छोटी बच्ची टाइप ही होती है, और जो ज्योति है जब अपने एक कमांडर के साथ बात कर रही होती है वो, और एक जो उसका कमांडर का भी एक जो डिप्यूटी होता है उसके साथ कुछ सीन है, ये सारे सीन बहुत इंटेंस है। हवेली एक दिखाई गई है, ज़्यादा नहीं बताऊंगा उसके लिए क्योंकि वहाँ पर काफ़ी लोगों को कैप्चर किया होता है इंक्लूडिंग हर। उसमें जो समा दिखाया गया वो भी काफ़ी ज़्यादा इंटेंस है। तो ओवरऑल बेसिस पे आपकी इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा पीक कर दी जाती है, तो जो टेंशन होती है आपके लिए, लड़की के लिए, यानी कि ज्योति के कैरेक्टर के लिए, Nushrratt Bharuccha के लिए, कि कुछ इसके साथ गलत ना हो जाए और मार ना दिया जाए या फिर इस बीइंग अ गर्ल इसके साथ कुछ गलत काम ना हो जाए, ये टेंशन बनाने में डायरेक्टर्स आपको थम्स अप दे देते हैं। टेंशन की ये अगर जब जितने भी सीन्स के अंदर रन पे है तो अब ये पकड़ी जाएगी, ऐसे वाला जो है वो भी आ, उसके लिए टेंशन के लिए थम्स अप दे देते हैं। और इसके अंदर म्यूज़िक भी बहुत काम करता है। जो इमोशनल जर्नी होती है एक वॉर एरिया में जाना काम के लिए, अपनी फैमिली के लिए, वो भी आपके लिए तार जो है आपके मन में छिड़ जाता है। इसमें Nushrratt Bharuccha को हम ज़्यादा मार्क्स देंगे क्योंकि उसने कहीं ना कहीं एक्टिंग इस तरीके की करी है कि वो फील कर सकते हो कि she is in need. अब क्या होता है कि कुछ मूवीज़ के अंदर लोनलीनेस जो होती है ना वो पीक करानी होती है आपको, टेररिज्म को पीक कराना होता है ताकि आपको जो डर की इंटेंसिटी है तो सीमाएं पार कर जाए, ताकि अब ये जो अपने इनिशियल बिल्डअप कर लिया ये बंधा रहे। यहाँ पर मूवी थोड़ी सी स्लिप होनी शुरू हो जाती है, कन्वीनियंसेस कम्स इन टू प्ले। बहुत से ऐसे सीन आएंगे जहाँ पर ये फंसती है लेकिन अचानक से ऐसी सिचुएशन में निकल जाती है जो इम्पॉसिबल टू थिंक है, तो वो थोड़ा अजीब हो जाता है। दूसरा एक पाकिस्तानी कैरेक्टर भी है जो इसका मैनेजर है रफ़ीक, वो और इसकी जो इक्वेशन है एक अच्छी इंसानियत वाली भी है और थोड़ा सा अट्रैक्शन वाली भी है, लेकिन वो कभी भी एक्सप्लिसिटली बोला नहीं जाता है, तो वो जो इक्वेशन है वो काफ़ी अच्छी तरीके से दिखाई गई है। सॉन्ग्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं, ओके ओके हैं, लेकिन जो इनका मतलब है या आप कहें कि इमोशन है उसके पीछे, वो आपसे कनेक्ट कर जाता है क्योंकि वो कहानी को आगे लेके जाता है, तो वो अच्छे तरीके से यूज़ किया गया। बाकी जो एस्केप प्लान है, जो मैं आपको लास्ट पॉइंट बोलने वाला हूँ, जो एस्केप प्लान है इसका, वो इम्पॉसिबिलिटीज़ के अंदर से निकल के चला जाता है। अगर आप ये चीज़ डाइजेस्ट करके मूवी के अंदर एंटर करने की कोशिश करोगे, जो मैंने स्टार्टिंग में बोला वीडियो के, तो आपको ये मूवी अच्छे लगने वाली है। अदरवाइज़ भी वन टाइम वॉच तो है, जिसके लिए मैं इसको दूंगा seven out, actually six and half out of ten. It could have been much better, थोड़ी और इंटेंसिटी हो सकती थी, ब्रूटैलिटी से दिखा के ये फिर थोड़ा सा दूर रहे हैं, ये एस्केप प्लान ज़्यादा हो जाता है, दूर दूर से लग रहा है कि कुछ टेंशन क्रिएट हो रही है और ये किसी तरीके से रास्ते काट रही है। अगर इसके अंदर थोड़ी और, एक्चुअली मैं कहना नहीं चाहिए, बट थोड़ी और ब्रूटैलिटी का इंटेंसिटी सेकेंड हाफ में और बढ़ा देते तो शायद ये और ज़्यादा घर कर जाती लोगों के दिमाग के अंदर। बाकी मैं ये बोलूँगा कि कास्टिंग के मामले में जो कमांडर्स हैं वो भी थोड़ा सा कैरिकेचरिस्ट टाइप हैं, मतलब purpose of being a terrorist बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया गया है, तो एक तरफा है थोड़ी सी बात। और क्या वो चाह रहे हैं, उनके मंसूबे क्या हैं, वो क्या कर रहे हैं ये तो समझ में आ रहा है, क्यों कर रहे हैं ये समझ में नहीं आता है। तो ये थोड़ा सा थोड़े थोड़े गैप है, थोड़ा और डीप डाइव करना चाहिए था इसके अंदर। बाकी जल्दी मिलते हैं और रिव्यूज़ के साथ। Stay connected, bye bye.